हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अब ही तो यही थी जिसमें आपके रिष्टदार बैठे वे थे कहां है वो अब कुछ कहते क्यों नहीं है अब कहींगे ना चुक क्यों है अरे भाई यह कौन से रस्ते जा रहे हैं और हमारे पीचे वह गाड़ी थे वह काँगी मैडम यह आप क्या कर रही है पागल हो किया हा अर इगन कहाँ तुमारे बास निचे आए नहीं मुझे पेले थे श्यक्त फाहे इसे कहिए यह घाड़ी रोके इस्ते क्यों है टेका एगड़ी दोकि बहुनी मत चलाना गोली मत चलाना गोली जा जा एक राजवाब और खासकर करके वो गुलाब जामून रसीले बदा आ गया यार आगा यार बहुत दिनों मैं ऐसे गुलाब जामुन नी कायते हूं यह जाए गौड एक दम डटके गाया वाभाव यह बस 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 सान के बाग, बाग, बाग यह पता है मुझे लेकिन तो गर तक क्यो आ रहा है शोडने को मैं चलते जाओंगा जरा वाग भी हो जाएगा खाना भी अजम हो जाएगा इस ताइम वाग एक मिनाट, बॉस, कोई गल्प्रेंड का चक्क्र तो निया था? साडूंके, गल्प्रेंड का चक्क्र तो तीरा होता, मेराने, सारे कॉंट्रेक्ट तेरे पास है गुरुदी आप हमाराज अर्सुन, अपनी घर जाना और क्या और क्या चलो फिर, मिलते हैं बाई बाई-बाई आराम सुझ लेजाए तेर बच्चु का है रापका बचाओ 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 वही पर रुक जाओ एक कदब भी आगे पड़ाया तो नतीजा खताब हो है हमारे रास्ते में टांग मतड़ा चुप चाप यहां से निकल का भाग जब तुम जैसे लोगों के मामले में टांग अड़ा नहीं मेरा काम है समझे यह हमारे लब्रे मातर तो जब चाप इस पड़की को हमारे अभाले करते निकले यहां से हमारा अच्छा नहीं हो रहा तरह लिए तुम लोग ऐसे नहीं मानो के हमारे इसे वस्तों काना भागो बाग भाई साब आपके पास गल पॉलिस पर काम करते हैं क्या मैं इसे भी प्रदिमन सी आइडी से गवरामत क्या ना में तुमारा मेरे ना जयसमान स्थ मुझे घरए मुझे पहुचा आटीचा लगा स्थ मुझे घरए esis मुझे घर पहुचा देज़ यहाń क्यूं सार जस्वीन अलिए बताव तुम अकेले इतनी राधिया क्या तर रहे थी क्या हूआ और वो लो क।न है जो तुम्हारा पीछा कर रहे थे? पता नहीं सर, मैं तो रास्ता भटक गई थी अच्छानक से यह घुंटे पीछे पढ़ गया मेरे जान के दुश्मन बन गए जस्वें, वैसे तो तुम्ही देख कर लगता है कि तुम्हारी नहीं नहीं शादी हुई है क्यों? जी सर तुम अक्यले इतनी राद के कहा जा रही थी तुम्हारे पदी कहा है? पदी? सर वो तो शेहर से बाहर है सर बाहर कहें? तो लाव उनका फोन नंबर दो मुझे मैं उने फोन करता हूँ सर, नंबर मुझे याद नहीं है सर क्या का? अपने पती का फोन नंबर याद नहीं यह कैसे हो सकता है? सर, आगे से आप प्लीज दाएं तरफ ले लीजे यहाँ पर? हाँ सर वहाँ रहती हो तुम? के भी कॉल्नी में? सर आप एकाम कीचे आप यहाँ पर गाड़ी रोख दीचे सर, मैं चली जाओगी यहाँ जासी नेक मिनेट अरे अखे भी का जाओगी मैं आता हो तुम्हें चोड़ने के लिए का रहती हो बताव यह सामने जो गेट है नहीं सर वहां अंदर जाते ही सामने जो सफेद कलर का घर है सर, मैं बढ़ी पर रहती हूँ अच्या वहाँ पत्तु चलो, मैं तुम्हें चोड़ाता हूँ नहीं ने सर, मैं चली जाओँगी आप एकार में तकलीफ उठा रहे हैं सर अई नहीं नहीं यह तो मेरा फर्ज है इतनी राध गेग, तुम्हें मैं अकली नहीं चोड़ साथ चलो, मैं तुम्हारे खर चोड़ाता हूँ नहीं नहीं सर, अब त्रीज तकलीफ मत उठाइए सर वैसे भी अब गुंड़े मेरे पीछे नहीं पड़े हैं सर वह मेरा पीछा नहीं कर रहे है मैं चली जाओंगे, सर ठीक है, तुँ जाओ लेकिन सुनो, जब भी कभी कुछ ज़रूरत पड़े मुझे फोन करना, CID Bureau में जी, सर, सर वैसे मेरी जान बचाने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, सर गुटनाइट समझ में नहीं आता है, चक्कर क्या है इस लड़की का जस्मिन कुछ तो छुपा रही है मुझे जलके देखना पड़ेगा उस सपेद घर में सन्नी तो करनी पड़ेगी कोन आया होगा इतने रात को? देखो तो, कोन है? कोन है? और यह कोई वक्त है किसे के घर के घंटी बचाने का? मैं सॉरी, देखिए, मैं ACB प्रत्यूमन CID से CID से? ACB प्रत्यूमन? इस वक्त हमारे कर में ठीके, घबरा ही है मत, मैं सर्फ यह देखने आया था कि जस्मिन ठीक है या नहीं? कौन जस्मिन? अरे? वो लड़की जिसे मैंने अभी-अभी आपके कौनली के गेट पर छोड़ा यहीं पर तो आई है वो? नई सर् यहाँ पर कोई जस्मिन नहीं रहती है देखिए रहम शायद इस जस्मिन की नहीं नहीं शादी हुई है हाथ में लाल रंगी चूड़िया पहनी थी हर्य रंग के कपड़े थी और हाथ में एक काली पर्स भी है उसके हमने आपको बताया ना, सर हम किसी जस्मिन को नहीं जानते सर, हमरा विश्वास कीजिए इसकर में हम दोनों अकेले ही रहते हैं आपने कुछ गलत सोना होगा ने, ने, मैंने कोई गलत नहीं सुना है उस लड़की ने यही एट्रेस बतायाता जस्मीन जस्मीन आप कुछ छुपा तो नहीं रहे मेरे से कुछ छूट तो नहीं बोल रहे हैं आप नहीं, सर अगर पता चला कि आप जूट बोल रहे थे तो नतिजह अच्छा नहीं होगा, समझे? दुबारा आओंगा गोरे गाओं इस के-बी कॉलोनी के-बी कॉलोनी हाँ उस कॉलोनी का एक एक घर, एक एक गली छाण मारो एक भी घर नहीं बचना चाहिए अरे वो लड़की जमीन में थोड़ी ने घुजगई है वहीं कहीं चुपके बैठी वे मौका मिलते महां से भागेगी ठुंड़ो उसे, हाँ जैस्मिन जैस्मिन नाम है उसका, मुझे जल्दी से जल्दी रिपोर्ट रहिए, ओके? फाइन साह स्पेशल टीम को लगा दिया है एक-एक घर? सार, एक-एक घर, एक-एक कली बट जल्दी बता चल जाएगा समझ भेने आता एक छोटी सी भूल की मैने एक छोटी सी भूल उस लड़की के बातों पर भरोसा किया मैं लेकिन उस कौनली की गली गली चान मारी मैंने यह सोचकर कि कहीं पर भी चुपकर बैटी हो, कभी दो बाहर निकले की सर वो लड़की मरते मरते बची है और सी आइडी ओफिसर से भी बचना चाती है इसका मतलब है वो किसी बड़ी मुसिबत में फसी है सर अलकिन अगर मुसिबत में पसी है तो मुझे बताती सी आइडी वालों को बताती और सबसे आजीब बात तो यह है कि उसे अपने पती का नंबर तक याद देए सर यह भी हो सकता है किसी गायर कानोनी काम में उन्ही गुंडों के साथ मिली हुई हुई किसी बात को लेके आपस में जगडा हुआ होगा गुंडे पढ़ गया इसके पीछे मगर सर उसने आपको केभी कॉलनी में छोडने के लिए क्यू कहा होगा कोई तो वजह होगी ना कोई तो वजह जरूर है दया उस लड़की का कोई ना कोई कनेक्शन तो जरूर है उस केभी कॉलनी के साथ साथ सर स्केच आटिस्ट आप स्केच बनवाएंगे हाँ क्यों मैंने बनवा सकता इस बर मैं विटनेस चलो लग जाओ आप दिखिये कल रात मैंने एक जसमीन नाम की लड़की को आपकी कॉलनी के गेट पर छोड़ा था वो लड़की मेरी आखों के सामने इस कॉलनी के अंदर आई और उसने मुझे यह भी बताया था कि वो मिस्टर और मिस्स कुमार जिस घर में रहते हैं उसी घर में रहती है लेकिन अब मिस्टर और मिस्स कुमार का कहना है कि वो किसी जसमीन नाम की लड़की को जानते ही नहीं आई आप लोगों मैंसे कोई तो जानता होगा जसमीन को हमने तो जैसमीन का कभी नाम भी नहीं सुना सर आप लोगों में से किसी ने तो सुना होगा जी नहीं सर यह कैसे हो सथा वो लड़की मेरी आखों के सामने कॉल ली के अंदर आई थी देखिए सर हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि कल रात हमारे गर पे जैसमीन नान की कोई लड़की नहीं आई थी सर आप हमारी बात पर विश्वास क्यों ने करते हैं सर तो फिर यह लड़की गई तो गई कहां यह देखिए यह उस लड़की का स्केच है कि आप मेंसे किसी ने भी इस लड़की को देखा है दोर से देखिए और याद करके बताई कहीं पर तो देखा होगा आप मेंसे किसी ने इस लड़की को या तो कॉलनी के अंदर या पिर कॉलनी के बाहर कहीं आस पास तुम तुम निए इस लड़की को देखा है अहां सर देखा है यह मेरे घर के बगल वाले बंगले में ही रहती है बगल वाले घर में? अहां सर और इसको जादा बाहर निकलने भी नहीं देते बाहर निकलने नहीं देते? क्यों? पता नहीं सर किसके साथ रहती है यह जास्मीन? सर अपनी सास के साथ रहती है यह. कहाँ पर रहती है वो? कौनसा बंगला? वो नीला उला बंगला. तेंक्यू. है ना बड़ी अजीब बात? इपने सारे लोग इस कॉल्नी में रहते हैं, लेकिन यह जास्मीन को पहचानने वाला सिर्फ एक ही आदमी है. कुछ तो गड़बड जरूर है. जी? जास्मीन आपकी किराएदार है ना? वो अपने सास के साथ यहां रहती है? जी. जास्मीन और उसकी सास कल्पना? दोनों यहीं पर किराएपे रहती थी. रहती थी मतलब? अब नहीं रहती? जी. जी. जास्मीन कल राज से घर ही नहीं लोटी. यहां आई नहीं? जी नहीं. और उनकी सास कल्पना जी? कल्पना तो सुभा ही छे वजे चली गई थी. और जब मैंने उससे पूछा यह बैग लेके कहां जा रही हो? तो कहने लगी कुछ काम है. तीन दिन में वापिस आजाओंगी. च्छा. मतलब यह कर्पना रिरफ चक्कर हो गई है. वैसे जैस्मीन ने किया क्या है? वही तो हम पता लगा रहे हैं किस जैस्मीन के साथ कुछ हुआ है या फिर इस जैस्मीन ने कुछ किया है क्या? वैसे जैस्मीन से आपकी पहचान कैसी है? जी जैसमीन और कलपना को एक एस्टेट एजेंट लेकर आयता और उसी ने एग्रिमेंट बनवायता इच्छा इस एस्टेट एजेंट के डीटिल चही है हमें जी वैसे ये दोनों साज बहु आपके घर में कौन से कमरे में रहती थी उस अंदर वाले कमरे में जी मुझा विनि अभी लाते हुए ये लिजी और कुछ बता सकती है इन दोनों के बारे में आप जी कलपना बहुत ही विचेतर थी वो अपनी बहु जैसमीन को जंड करें नाथ जाने दोती थी और नाहीं किसी से बात करने देती थी और उसका पती भी ऐग तोबर अजिए तो लगता है यहां जसमीन को यहां पर बंदी बना के रखा गया था सर अपने कहा था ना कि जैसमीन ने नई नवेली दुलहन की तरह चूड़ियां पहन रखी थे तो सर उसने हाल ही में किसी ही मंदिर या मैरेज हॉल में शादी की हो गगा तो बस शेर में जितने भी मंदिर हैं जितने भी बैंक्वेट हॉल जितने भी मैरेज हॉल सब में जाकर के पूछटाच करो देखो यह जसमीन के बारे में क्या पता चलता है अलो सर आप भी हॉल भुकराने आयें जी नहीं दो हफते पहले आपके यह शादी हुए थी हम उसके बारे में पूछटाच करने हैं तो हफते पहले की शादी के बारे में पूछटाच जी किस लड़के के साथ इसकी शुरू होता है मैं अभी चेक कर कर बताता हूं हां सुहान सुहान वेट्स जैसमीन सुहान वेट्स जैसमीन अच्छे इसकी शादी के बारे में कुछ और बता सकते हैं आपां वैसे तो सर यहां जो भी शादी होती है हम उन सब का एक फोटो रख लेते हैं अपने रिकोर्ड्स के लिए तब तो इस्षादी की फोटो भी होगे आपके पास? हाँ, होनी तो चाहिए, सर. दिख़्ाइए 29. यह सुहान यह है जैसमीन का पती सुहान? अगर यह आदमी जैसमीन का पती सुहान है, तो फिर इसकेच में कौन है? जिसके बारे में जैसमीन के पडोसियों ने बताया था कि उन्होंने इसे जैसमीन के घर आते जाते देखा यह तो मैं भी सुच रहा हूँ एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट इस फोटो में वो वाली सास तो है यह नहीं? कितनी अजीब बात है ना साचन अजीब सी बात तो है एक मिनिट, यह दूसरा स्केच देखिए इसका नाम कल्पना है इसे आपने शादी में देखा था क्या? नहीं, शर यह तो शायद नहीं आई थी अचा इस शादी में कोई अजीब बात हुई थी या फिर कोई अजीब घटना घटी थी? हाँ, शादी के बाद एक अजीब घटना तो घटी थी क्या? शादी के बाद भी कुछ बाराती यहीं पर चिप के रह गए यही चिप करें मतलब उन्होंने कमरा खाली करने से मना कर दिया अचा क्यों वो कहने लगे वो किसी का इंतजार कर रहे है जब वो आयगा तब वो जाएंगे फिर क्या हो फिर क्या वो आया और उन्हें समझा बुजा कर ले गया शायद वो वही आदमी होगा जिसके लिए वो बाराती इंतजार कर रहे था अचा यह आदमी देखने में कैसा था उसने टोपी पहनी थी और काला चश्मा था कुछ देर यहां खड़ा रहा और फिर किसी को उसने यहां से फोन किया मतलब इस लैंड लाइन से जी सर अचा आपने सुना के फोन पर वो क्या बात कर रहा था नहीं सर अचा इस आदमी ने किस वक्त फोन किया था यही कोई एक बज रहे थे के एक बजे तब तो फोन रिकॉर्ड से जरूर पता चल जाएगा कि उसने यहां से किस को फोन किया था अब ये ये लर्की जस्मी इसका बहुत बड़ा रैकेट है यह देखो अब इसकी शादी की फोटो यह देखो इसमें जो सास बनकर खड़ी है वो उसकी सास यह नहीं है और फिर इसका पती बनकर यह जो खड़ा है सुहान अगर यह उसका असली पती है तो फिर वो पती कौन है जो उससे चुपके मिलने जाता था घर पर ये शादी भी नकली लग रही है सर रज्टार के आफिस में ऐसी आजायना भी तो पता चलेगा कैसा पुलिस विरिफिकेशन किया था उसने इन लोगों का सरी एक बहुत लंबी चोड़ी प्लैनिंग है सर अमारे साथ दोका हुआ है मतलब फोन नंबर भी नकली है जेष्बो जासमीनं के पती ने जो फोन नंबर लिकवाय था। वो भी रख लिए। साथ साथ बूगी है शरू दुम होए यू भू भी नंखिवाय हिसरू। तो तुम हो वो एस्टेट एजेंट जिसने कलपणा जस्मिन को केवी कॉलनी वाला धर दिलवाया था देखें सर नकली पेपर बनवाया थे पुलीस वेरिफिकेशन में नकली था मुझे ने मालम था सर कि ये मामला सी आइडी तक पहुंच जाएगा जस्मिन कहा है? कौन जस्मिन सर? मैंने पूछा जस्मिन कहा है? नहीं मालम सर कलपणा कहा है? कौन कलपणा सर? बाटी दख बाट ये ये कलपणा है सर ये कलपणा नहीं प्रिया है ये प्रिया है? कलपणा नहीं? हाँ सर ये तो पहले से ही प्रिया थी मतलब तुम पहले से ही प्रिया को जानते थी? यह बार-बार घर बतलती है और किसी भी घर में जाधा समय तक नहीं रहती और इनको घर कॉन दिलवाता था? मैं सर नकली पेपर से उन्होंने मुझे इतना पैसा दिया और कहा कि अपना मूँ बंद रखना तुम ने अपना मूँ बंद रख यह जैस्मिन का क्या चक्कर है? सर बै जास्मिन को नहीं जानता और उसकेर में प्रिया के साथ कॉन राता यह भी नहीं मालूम सर जब उन्हें अपना घर पतलना होता था तो किरणे के दुकान पे मेरे लिए चिठियां छोड़ देती थी कहां है किरणे की दुकान? सर बब अलो हाँ बोलो तहां किया था? वाइट लाइट लाइड एजिनसी? ओक ओके ठीक है सर उस राजजादी के हाल में से उस टेड़े आड मेंने वाइत लैंस ऐड एजन्सी में फोन के आदस है काम करो इस कीरान ही कि स्क्रणी के दुकान में जाकर चोंज डालो वाइत लीजन्स ऐड एजङन्सी पर छापा मारो है अप प्रिया जी का कोई अ संधेशा है अज नहीं जमॆ नहीं आज कोई जैंढ नहीं टिकूप यह सी आइडी वाले है प्रिया जी के लिफाफोंने तो मुझे फसा दिया समझे मतलब तुम भी फसनेवाले हो संजे क्या सा लिफाफों में मुझे कुछ निफाफू निको पूछे ने इनको पालूब होगा नहीं सर नहीं सर हां कि लिफाफू की हिरा फेरी कप से कर रहे हो? मुझे मत फसा ये साब प्रिया जी लिफाफे छोड़ जाती थी और ये साब ले जाते थे बस कभी ये नहीं सोचा कि आज कल के मोबाइल फोन्स के जमाने में कभी कोई किसी के लिए चिट्री छोड़ता है क्या? और फिर क्यों छोड़ता है? कभी नहीं सोचा? साब, एक बंद लिफाफा रखने भर के लिए अगर महीने में पचीस हजार रुपए मिले तो तो? तुमें पचीस हजार रुपए मिले और तुमने अपने दिमाग पे ताला लगा लिये? कभी ये नहीं सोचा के लिफाफा खोल के देखू? उसमें है क्या? साब, अब इनसे क्यों नहीं पूछते हैं? इनको मालूम होगा, मुझे नहीं मालूम साहाब कुछ इनसे तो हम काफी पूछताच कर चुके हैं अब आप बताइए, इप्रिया जी रहती कहा है? मैंने उनका घर तो नहीं देखा है, हाँ, उसने बताया था कि वो आगे वाली गली में कहीं रहती है आगे वाली गली में? चलो आप लोग? हम लोग C.I.D. से हैं C.I.D.? पर यहाँ पर क्यों? प्रिया जी यहाँ रहती है, तो हम प्रिया जी को ढूण नहीं आए? आप लोग मेरी मम्मी को ढूण रहे हैं, पर क्यों? क्या? प्रिया जी तुम्हारी माँ है? जी. तुम्हारा क्या नाम है? इल्याना. इल्याना, क्या यही तुम्हारी माँ है? जी, मम्मी है, और ये कौन है, जानते हो इसे, अरे, ये आपके पस कहां से आया, ये तो मेरे मम्मी के मैनेजर है, अमर, तुम्हारी माताजी का मैनेजर? जी, शर्या, इस सुहान, अमर कबसे बन गया? वही तो, अच्छा, ये बाकी के दो जिन कौन है, नहीं, इन लोगों को म ये तो जानती होगी ना, कि तुम्हारी माताजी किराय के घर में रहती है, और कुछ-कुछ दिनों में अपना घर भी बदलती रहती है, क्या? जया, वो भी नाम बदल बदल कर, क्या बखवास कर रहे हैं आप, आपको पता है आप जस घर में खड़े हैं, ये बंगला मेरी म ये, वो यॉर्ड गई है, यॉर्ड गई है, अच्छा, क्यों खिसली है? बिजनस के सिलसले में, कौन सा बिजनस? टेकस्टायल एक्सपोर्ट का, अच्छा, अच्छा, तो प्रिया जी टेकस्टायल एक्सपोर्ट करने लगी है, इलियाने जी, आपको यह जानकर दुख मतलब यह के वो यूरोप पे नहीं यहीं इंडिया में मम्मी इंडिया में ही है जी हाँ और पिछले ही हफ्ते इस एस्टेट एजेंट ने आपकी मा को एक फ्लाट दिलवाया था के भी कॉलोनी में और वो भी कल्पना के नाम से कल्पना मेरी तो कुछ समझ महीं नहीं आ रहा ह क्या भी इसी वक्त और जब तक वो फोन नहीं उठाती तुम फोन लगाती रहोगी स्पिकर फोन भी आउन करना घंटी तो बज़ रही है मगर ममी फोन नहीं उठा रही है दुबारा लगा आप चिस नंबर को टाय कर रहे है वो इस समय स्विच्ट ओफ है स्विच्ट ओफ फोन स्विच्ट ओफ आ रहा है पहले फोन नहीं उठा रही थी अब फोन स्विच्ट ओफ आ रहा है इस चक्कर क्या है इलियाना मैं इसके बारे में क्या के सकती हूँ, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है सर शायद प्रिया जी को पता चल गया है कि हम उने ढूंड रहे हैं आपर चुपेगी तो चुपेगी कहां ढूंड कर तो हम निकालेंगे लियाना, तुम्हारी माँ एक बहुत बड़ा चक्कर चला रही है गैर कानूनी चक्कर और इसलिए तुम इस घर से कहीं भी नहीं जाओगी मतलब मेरी घर में आप मुझे बंदी बना के रखोगे वैसा ही समझ लाओ, हमारा एक सीनियर ओफिसर तुम पर कड़ी नजर रखेगा यहां पर राहूल को न है? जी मैं ही राहूल हूँ, फोन पर आपको मुझे से ही बात वी थी, आप C.I.D. से हैं ना? जी यहां, दीस नॉम्बर 2012 को तो पहर के एक से डिड़बजे के बीच में, रॉयल ग्लांस के लैंड लाइन से आपके इस वाइट लाइन एड़ोटाइजिंग एजनसी में कॉल आया था और जहां तक हमें पता है, वो नमबर आपके कास्टिंग एजन्ट का टेरेक नमबर है जी अच्छा कहीं यो कास्टिंग एजन्ट तो नहीं जिसने उस दिन काली टोपी और चश्मा लगाया हुआ था आपने सही काहा सर, यह रहा वो आदमी, बॉबी अच्छा, तो तुम ह अब जड़ो, सर मैं तो खाली कॉडिनेटर हूं सर, शादी बया में आटिस और मॉडल सप्लाई करता हूं सर, बस देखो बावी बाभू, सब को सही सी बताता हूं कि बात क्या, मैं सब हॉल करूँगा ना, कि तुम्हारी सारी सप्लाई पनना जाएगे, सब्जाएगे, सब मैं तो खाली प्रिया जी के कहने पर आटिस और मॉडल सप्लाई किया गरता था, बत और बराती, बस सर, क्या, प्रिया जी के कहने पर, जी सर, प्रिया जी के कहने पर, इचकर क्या है, इतना पूछने का हग तो मुझे था नहीं, लेकिन सर मुझे लगता है, प्रिया जी शा के जुमाबाब बने थे, वो कहा मिलेंगे? सप्रिया का फोन इसी घर से ट्रेस हुआ इस तरह दर्वाजा तोड़कर अंदर आने का मतलब? आप लो कौने हैं साफ? चुप चाप एक तरफ खड़े हो जाए साफ हमें तो सिब नौकर आग्मी हैं साफ साफ, आप लो… चुप! कहा ना चुप चाप एक तरफ खड़े हो जाए जल्दी घर की अच्छी तरफ से तलाशी लेगे तलाशी? साफ? साफ, नहीं साफ साफ, यह… प्रिया कहा है? जाए प्रिया! प्रिया जी? याप्रिया जी, कहा है? पताओ सभाब, जल्दी बताओ, साथ मैम को तो घट से बाहर गए आदा घंटा हो गया शाफ आदा गंडे पले बाहर चलिए साथ मैटम बठाकर नूँ चाहती साफ रामा पान जल्दी से बताओ, काँ गई बताओ जल्दी साथ वाक्ग हमें कुछ नहीं मालूम से साफ हमनों तो दस वजे आते हैं और शाम को साथ मजे चले जाते हैं साफ सर्थ यह देखे कंप इस क्याप्रा सर्थ हाँ से देखे तलवारे क्यों तुम्हें तीन लोग थे जो जस्मिन को मारना चाहते थे मेरी आखों के सामने है ना में साफ कर रहें ऐसे मुझे बिमारानerson कि कोशिश कर रहे तेना अश्यूंन थेता टोफिया उफिरस करो हमता इसा ने मुझे भशा कर पिड़ा सकत है अभsex एभी जी द्रिंग Craig जिए आप आए खाले रहो, आगे मन दोरो! रुक्योव! एए, तुम लगीन को स्रोवनों राइन लग्याता हुआ! रुक्योव! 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 पथ्ण। बासे बैच्वुー、 ट्रीक्योव! बैच्पषusi! मिलीद्रहाब! मिलीद्रूख जाओ! एए! पोस् Uni ari hoang! मिलीद्र! छोलो सै! पर शारी बोल्बाट जोल बटाइब कर लिए पर देखें प्लीज आप यहां कैसे आगये? देखें प्लीज आप आप मिराश्मत कीजे मैं तंग आगया हूं प्लीज हमारी मदद कीजे आप आप तो हमारे गले पढ रहे हैं तेख्या हमें पता चला है कि आप प्रिया जी जानते हैं जो सब की शादिया करवा देती है अप जानते है ना जी हाँ अरे तो प्लीज हमें मिलवा दीचे हमारा चचेरा भाई कब से कुमारा बैठा है उसका भाग यह खुल जाएगा लेकिन आप है कौन? CID. CID? आप लोग दूसरों की शादिया करवाते रहे हैं और हमारा यह भाई कुमारा बैठा रहे यह तो बड़े अन्याए की बात है लेकिन सर्थ हम तो बस हम लोग तो बस नकली माबाप बनते हैं शादियों नकली माबाप और नकली शादी नहीं जादी है शादिया जूटी नहीं होती दर असल शादी तो असली होती है लेकिन माबाप नकली होते है हम तो बस सिर्फ वीदी के लिए वहाँ पर बैठ जाते हैं सर ये बात है लेकिन नकली माबाप बनके शादिया करवाना जुर्म हैं मालूम है ना हाँ सर मालूम है अर तुम लोग जैस्मिन के खर्भी गय थे. शुहान के नकली मपाप बनने के. जी, गय थे. वो लड़की के मपाप को मिले के लिए गय थे सिर. जब पोटो दिखाना, सुखे. इस फोटो में यही दोनों जैस्मिन के असली माप है ना? हाँ सर, यही असली माप है. है बात में मालूम नहीं यह तो मालूम होगा कि वसाई में जैसमीन के माबाब कहा रहते हैं प्रिया मैम, आधे घंटे में अपने बैक्स बैक कीजिए, आपको लंड़न की फ्लाइर पकड़नी है, और हाँ, प्रिया मैम के ओर्डर से आप उनसे कोई जवाल नहीं पूछेंगी, अपने बैक टाक कीजिए, सुना निया मने अपने बैक्स पैक इकीजिए, तुम्हे आर नहीं आया चीनिया था, क्यों, क्या हुआ इस छोड़ो और यह वताओ के, जैस्मिन कहा है जैस्मिन, कौन जैस्मिन ? जैस्मीन को नहीं जानती, बताते हो या फिर गोली करूँ सर के आर बार? कुलाबा में छोड़ा था कुलाबा में गहाँ पे? बीरा चौक में बीरा चौक में Sir, अमर हमारे हाथ लग गया है Sir जैस्मीन को कुलाबा के गोलाबा के बीरा चौक पे छोड़ा है तुम कुछ बॉल करने रो, बेटए जास्मीन ठीक तो है ना, कहा है वो तुम हमें कहां ले जा रहे हो? तुम बोलो ता सही ोश्मा कहां लेके जाộtरह हो जिसमीन के माता पिता को यह उस्वान, कहा लेके जा रहे हो, जस्मिन के माता पिता को, हाँ? आप लोग? अम लोग C.I.D. से, हम भी बता दो कहा है वो, हम सब साथ चले चलते हैं, जस्मिन से मिलने के लिए कैसी वाती कर रहे है अब लोग, मुझे कैसे बता होगे कि जस्मिन कहा है योट, हमें सब कुछ पता चल चुका है, समझे है? यह सब क्या हो रहा है? सीधी तरह से बता दो, कहा है जस्मिन? क्या किया तुमने मेरी मेटी के ताथ? पोलो, कहां चुपए होते? पोलो! रुख जाओ! रुख जाओ! रुख जाओ, सुहान! रुख जाओ! देखो, अपने आपको हमारे हवाले कर दो! हमारे हवाले कर दो! देखो, तुम भाग नहीं सकते! रुख जाओ, हैसे बेट! तुहान को छोड़ दो! वर्नार तुम्हारा यह ओफिसर हमेशा, हमेशा के लिए यह दुनिया छोड़ देगा! और इसकी मौत के जिमेदर शिफ तुम होगे! यप! अगर विनित का एक बाल भी बाका हुआ ना तो तुम मेंसे कोई भी जिन्दा नहीं जागा यहाँ पे! अब तुम्हारे धमकियोज़ डरने हवाले नहीं है, सिपी! अगर विनित चाहिए तो श्रायम को हमारे हवाले करदो! याड़ी किसी के साथ सवधा नहीं करते ही बल्कि फैसला सुनाती है ठोड़ दे विनित को ठोड़ा इसे स्वान! याई! स्वान! विनित! स्वान! Oh my God! स्वान! विनित! प्रियको नातुम! स्वान, आखे खुल्णी रखो! पुमड़! आजा! आखे खुल्णी रखो! देखो मेरे तरप! स्वान, बताव, जैस्मीन को का रख़्ा है? जैस्मीन! काई, जैस्मीन? बताव, बताव! पुचाव! फाइन! फाइन कॉटन? मिल! फाइन कॉटन मिल? फाइन कॉटन? इस डेड़! लेकिन सर, कौनसी कॉटन मिल? शहर में तो इतनी सारे कॉटन मिल्स हैं? अमित ने बतायाता कि जैस्मीन को उसने खुलाबा में चुड़ा कुलाबा में एक मिल है, एक कॉटन मील जो बंद पड़ी है, वही हो सकती है. तुम यही पर रुखो, मैं वा चलता हूँ. अबिजुत को बताओ, अबिजुत को इन्हें पॉर्म करो. सर्थ. इस इजागे में तो यही एक मिनले है, लगता है यह मिन बंद है. पर अगर यह में बंद है, तो पर जसनीन को भी यही पर रखाओगा. तुरो रायम किसकी हो सकती है, चलकर देखना पुरेगा. अबिजुत को बताता हूँ. अजिए, नेट्वर्क है नहीं? अजिए, अबिजुत को बताऊँ कैसे? अंदर जाके देखना पड़ेगा. या एक बार ये घुंदे हाथ में आजाए तो प्रिया का भी पता चल जाएगा. कि ऐसीपी सापका फोन कर देता हूँ राका राका और स्पीर से चला चला तो तो डिक दूरागा पता नहीं यार मगर कुछ दिखाएंगी दे रहा है डिव जो जो गड़ा लोगा जाए कैसे बाली चला रहे हैं जब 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 कर आरा यार कहीं को प्रिया में वह पी तॉप तशिकर अग्ण कि अगई कि अगई कि अगई कि यह तो मर चुका है यह भी मर चुका है कि यह भी मर चुका है बेब इन्हों अच्छाना कि इतनी जल्दी कैसे मर गए एक्सिदेन्स उतना पड़ा देख्वेने देख्वेड़ा. अबजी, इदेख्वा. खुण? अबजी? लापसर? लापसर? माइगाड. क्या आदी पेल? तो इन तीनों को जहर से मारा गया. पर इस सब किया किसने होगा? और क्यों? तुकि उसे मालूम था अगर ये तीनों पकड़े गए, तो CID उन तक पहुंच जाएगी. अगर CID के हर चाल्स के बारे मैं उसे पता कैसे चल रहा है? है कौन ये आदमी? इससे भी साफ की गाड़ी? सर कहा है? उनका फोन अभी भी लगने रहा है. सरू किसी मुसीबत में है. सर अबने आपको आपको बहुत दूड़ा सर वहां पे. बगर आप आप कहीं मिले ही थी? सर अब हमें लगा कि तुम्हें लगा कि मैं भी प्लास में मर गया है? हाँ, सर. इतना बड़ा बलास था, सर. लाशे ही लाशे पड़ी थी हर तरफ. सब जगा धुआ और राख थी. लाशे पैचान में नहीं आ रही थी, सर. सर, हमने एक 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 लाश को पलट-पुलट के दिखा कि कहीं. सर, अगर आपको कुछ हो जाता तो, हम कई कहने रहते, सर. आपके बिना, हम लोग जी नहीं सकते, सर. सर, हमारी भी जिन्दगी बेकार हो जाती. मैं तो वहीं पर था, बस छोड़ा सा दूर ता इसलिए तो बजगा है मैं. मगर सर, आप आप हमें मिले कैसे नहीं? बलास के बाद आप कहां चले गए थे? तुम नहीं तेखा ना किना जबर्दस बलास आओ. वह बलास का बबका मेरी तरफ आया और वह गरम गरब आग जैसे चिपक गई मेरे से मेरा दिमाग है गुंग गया. तुम सूटके तो चिंदे चिंदे हो गए. सर्म, हमें तो यह भी लगा था कि आप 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 बलास में गायल हो गए और उन गुंडे लोगों ने आपको किड्नाइप कर लिया है. अभी जीत, इतने लोग उमरे उनके साथ कोई गुंडे भीत होते हैं. बियोची के हलत में मैं जैसे उनके तरफ बढ़ा हो. चित्रोले साथ, आप यहाँ? CID की हिज़त मिट्टी में मिल जाए और DCP चित्रोले पतंग उड़ाता रहे. तेके साथ, प्लीज, आप जब भी प्यूरों में आते हैं, कुछ ना कुछ आग लगाके निकल जाते हैं. CID की हिज़त के लिए, हम लोग उने अपनी जान की बाजी लगा दिये, सर. जान की बाजी, अपनी जान बचा लो, दूसरों के गई भाड में? दिखे, सरी, बहुत गलत बात है. तुम तीनों वहीं पे थे, जहां पे ब्लास्ट हुआ, थे ना? हाँ, थे. वहां पे जितने भी लोग थे, उन में से बारा की लाशे मिली हैं. पर बाकी तीन की हालत ऐसी है, कि अब मरें और तम मरें. बदमाश तो सारे मर गए, मगर यह सीएडी ओफिसर्स कैसे बच गए? आप क्या चाहते हैं? हमारी विलाश हमाँ पड़ी होती? मैंने पूछा विलाश में वह लोग तो मर गए, तुम लोग जिन्दा कैसे बच गए? मतलब हमारी मौत होती तो आपके दिल को ठंड़क पहुचती है? जान की बाजी लगाई थी ना तुमने? हाँ, लगाई थी. मगर हमारे वहां पॉस्त ही ब्लास हो गया था. ब्लास तो हुआ. मगर ब्लास में, असल में क्या हुआ, वो देखो. वहां पे एक CCTV क्यामेरा लगावा था. बहुत तूल. उनना तो आप लोग को मालम था, ना उन्हें. मदमाशुकी मौत कैसे हुई? और ACP साप कैसे बच्चे? वो देखो. पर शर्म से निगायें जोग गई ना? सिर उठा के चलने के काबिल ने रहे तुम लोग. एक यह कोना ठुन लो और सिर छुपा दो उसके अंदर. कल से नकाप एन के घूमना, किसी को पता नहीं चलना चीए है. कि तुम लोग C.I.D.A. Officers हो. सर, क्या है? तुम नहीं समझोगे, अभीजीत. तुम नहीं समझोगे. तो समझाओ ना. तुम्हारे आट पर गन थी. और बदमाश जास्मिन को गोली मारने वाले थी. तो उसको बचाने के बजाए? वह से निकल लिये? तो क्या पंदराभ इस लोगों को गोली मारता मैं? हाँ. कम से कम इरसत तो बच जाती. लड़के को गोली मार दी उन्होंने है. और A.C.P. प्रदुमन वहां से भाग निकला? ये गलत है, सर. एस भी सब पर इल्जाम लगाने से पहले दो बार सोच लिजिए, सर. पच्छीस बार मैंने इस वीडियो को चला के देखा है. और जितने बार देखता हूं, यही दिखाई देता है. कि जब बहादुरी दिखाने का वक्त आया, तो A.C.P. प्रदुमन वहां से ऐसा भागा, जैसे कुत्ता दुम दबा के भागता है. चित्रोले! सिर्फ एक ही जवाब चाहिए. बस, जो भागा? केस अभी तक पूरा नहीं हुआ है, सर. यह एक बहुत बड़ी साजिश है. अगर सबको पता चल गया, तो बहुत सारे लोग मारे जाएंगे. बड़ी साजिश है तो बता थे क्यों नियों? हम सब C.I.D. officers है. हमसे कैसा परदा? परदा है, सर. परदा है. हरे को नहीं बताय जा सकता. हमें भी नहीं सकता. नहीं, अभी नहीं अभी नहीं अभी चित. यह जो इपना बड़ा इंदरजाल तुमने अपने आसपास बना के रखा था ना, इसी पी प्रदुमन. वो तूट गया है, इस वीडियो सा पता चल गया है, तुमारी बहादुरी स्रफ इन ओफिसर्स की वजह से है. जैसे तुम अकेले पड़ें, निकल भागें. तुम्हें सियाइडी छोडनी पड़ेगे. रेजिगनेशन देना ही पड़ेगा. I want your resignation. Sir. Sir, यह आप क्या कह रहे है? 24 खंटे, बस 24 खंटे देता हूँ. डिसाइड कर लो. अपने आप चाना है हिजजत से, या जूते खाके. चित्रोले! चित्रोले? चित्रोले? कर दो आप रहे हैं तो खंटे, अन्यों बोस्ते एक इसे, प्रिश्मे टार्वरे में सहाँ धिरके. यह भी रहे हैं. कि मुझे व्यूमान आप आप ड्रते फंटे इसे, अजिवादी आपके बाहे हैं. कि यह प्रता है, अजुचर बाहे हैं. झाल झाल